Hello friends, welcome back to my channel. आप सबके लिए एक बहुत ही डिलीशियस रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो है healthycake की रेसिपी। इसके लिए आपको लेना है एक कप दूध और उसमें डालना है आधा चम्मच नींबू का रस। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। फिर इसमें आपको डालना है आधी कटोरी पीसी हुई चीनी और इन दोनों को कर लेना है अच्छे से विस्क। पीसी हुई चीनी डालने से बहुत ही जल्दी मिक्स हो जाता है, इसलिए हमेशा पीसी हुई चीनी ही केक के लिए यूज़ करें। साथ ही यहाँ पर आपको यूज़ करना है आधा कटोरी refined oil, जो किसी भी फ्लेवर वाला नहीं होना चाहिए, और वनीला का एसेंस। vanilla essence मैंने यहाँ पर एक चम्मच यूज़ किया है। बहुत ही healthycake की रेसिपी है और ये केक पूरा मैंने सिर्फ आटे से बनाया है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी आटा यूज़ किया है। साथ ही दो चम्मच मैंने टेस्ट को एनहांस करने के लिए जो milk powder होता है वो यूज़ किया। अगर आपके पास milk powder नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पर baking powder डाला है और आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर baking soda डाला है। spatula से आपको कट एंड फोल्ड मेथड के थ्रू इसे धीरे-धीरे मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और इसे बैटर को प्रिपेयर करते समय आपका जो ओवन है उसे आपको प्री हीट कर लेना है 10 मिनट के लिए 170 डिग्री सेल्सियस पर। आ, इसके लिए जो मैंने टिन साइज़ यूज़ किया था वो था 9 इंच का tin size, cake tin size मैंने यूज़ किया था, जिसे मैंने ग्रीस करके butter paper लगा करके रेडी रखा था। और इस तरीके से सारे बैटर को आपको लम्स फ्री होते तक अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स या फिर टूटी फ्रूटी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। बस इसे मैंने बिल्कुल प्लेन बनाया था और बहुत ही अच्छा टेस्ट आया था। मेरे घर में एक ही दिन में ये केक ख़त्म हो गया था। थोड़ा सा मैंने इसे चॉकलेट से डेकोरेट किया था। आप चाहें तो विदाउट डेकोरेशन ही इस केक को एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल लम्प फ्री हमारा जो केक का बैटर है, आप उसका कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट बन करके रेडी हुआ है। ये 9 इंच का केक टिन मैंने जिसे प्रिपेयर करके रखा था, सारा बैटर मैंने इस पर इस तरीके से ट्रांसफ़र कर दिया। और इस समय तक मेरा जो केक ओवन है जिसमें मैं इसे बनाने वाली हूँ OTG, वो भी प्री हीट हो चुका है। प्री हीट करते साथ ही इसे मैंने MIDDLE RACK पर इस तरह से टैप करने के बाद 45 मिनट्स के लिए पूरा बेक किया था। बहुत ही परफेक्ट इसका कलर आया था और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फूल रहा है। पूरा बेक होने के बाद आपको इसे निकाल लेना है, ठंडा कर लेना है। और ठंडा करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसका कलर आया था, जिसे मैंने बहुत ही आसानी से टैप करके अनमोल्ड कर लिया था। और अनमोल्ड करने के बाद इसका butter paper मैंने रिमूव कर दिया था। आप इस केक को ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं, बट मैंने बच्चों के लिए इसे प्रिपेयर किया था, इसलिए ऊपर से मैंने मिल्क चॉकलेट जो कि मेल्ट करके मैं हमेशा रखती हूँ अपने पास या फ्रिज में रहता है, जिसे मैंने माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया था और ऊपर से इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया था। तो बच्चों के लिए ये थोड़ा सा चॉकलेटी टेस्ट आ जाता है तो और भी ज़्यादा अच्छा होने लगता है और गर्मा गर्म इस केक को खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। बहुत दिनों के बाद आप सबके बीच फिर से वीडियो लेकर के आ रही हूँ। काफ़ी समय से काफ़ी चीज़ों से परेशान थी, इसलिए कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। अब धीरे धीरे रेगुलर मेरी वीडियो आप सबको मिलते रहेंगी और कोशिश रहेगी कि आप सबको अच्छे से अच्छी वीडियो, साथ ही जो चॉकलेट की क्लासेस हैं वो मैं आप सबके साथ कंटिन्यू कर सकूँ और जो भी क्वेश्चंस आपके होंगे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल पूछ सकते हैं। और ये जा रही हूँ मैं अपने बच्चों के साथ इस केक को कट करके एंजॉय करने। बहुत ही सॉफ्ट, इसके अंदर का जो जाली का टेक्सचर है वो आप देखेंगे तो आपका मन खुश हो जाएगा। बहुत ही डिलीशियस मेरा केक जो है बन करके तैयार हुआ था। 45 मिनट्स मुझे लगे थे टोटल इस केक को बेक करने के लिए। तो परफेक्ट इसका कलर आया था, परफेक्ट इसका टेक्सचर आया था और 15 मिनट भी नहीं लगे इस केक को ख़त्म होने में। तो आप भी बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंग्रेडिएंट डिटेल्स में चेक कर सकते हैं। कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी ना मिलें। फिर मैं मिलूँगी आप सबके साथ शेफ़ डी डी वी इसी चैनल पर बने रहिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, साथ ही शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूँगी, तब तक के लिए bye bye. Let's enjoy the healthiest cake with your family and kids.